जब से मानव ने बोलना और लिखना सीखा है, तभी से ही वह अपने विचारों को एक दूसरे के साथ साझा करता आया है। internet के इस युग में अगर आपके दिमाग में कोई idea आता है तो आप तुरंत उसे टेक्नोलॉजी के विभिन्न माध्यम जैसे SMS, social media, email, phone और वीडियो कॉल्स के जरिए अपने दोस्तों और करीबियों से तुरंत शेयर कर लेते हैं, फिर चाहे वह सात समुद्र पार अमेरिका में बैठा हो या फिर आपके बगल में। पर कभी आपने सोचा है कि प्राचीन काल में जब न तो internet था और न ही बिजली, तो मानव अपने संदेशों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कैसे पहुंचाते थे? जाहिर सी बात है, उस जमाने में इंसान आपस में बातचीत तो करता ही होगा। आजकल की तरह तब भले ही एक जगह से दूसरी जगह अपना संदेश पहुंचाना फास्ट नहीं था, लेकिन फिर भी लोगों ने अपनी ज़रूरत के हिसाब से संचार के अलग अलग माध्यमों का आविष्कार कर लिया था। उस ज़माने में लोग कैसे बिना internet के एक दूसरे से चैटिंग करते थे, जानेंगे आज की इस वीडियो में। Number 5, smoke signals. Smoke संकेत लंबी दूरी के संचार के सबसे पुराने रूपों में से एक है। यह एक लंबी दूरी पर इस्तेमाल किया जाने वाला दृश्य संचार का एक रूप था। सामान्य धुआंधार संकेतों में समाचार प्रसारित करने, खतरे का संकेत देने या लोगों को एक सामान्य क्षेत्र में इकट्ठा करने के लिए उपयोग किया जाता था। प्राचीन चीन में दुश्मनों के हमलों की चेतावनी देने के लिए धुआं संकेतों का उपयोग किया गया था, क्योंकि यह धुआं संकेत बहुत दूर से भी देखे जा सकते थे। नंबर 4, कबूतर बनता था dakiya. प्राचीन काल में जब internet इजाद नहीं हुआ था, तब लोग कबूतर को संदेश वाहक के रूप में इस्तेमाल करते थे। इसके लिए कबूतर को विशेष प्रकार की training दी जाती थी। कबूतरों की खासियत यह है कि वह कभी भी अपने घर का रास्ता नहीं भूलते। उन्हें कहीं भी छोड़ दो, वह अपने घर वापस लौट ही आते हैं। अपने संदेश को एक छोटी सी चिट्ठी में लिखकर लोग एक नली में रख कबूतर के पैर में बांध देते थे, फिर उसे जरूरी निर्देश देकर रवाना कर दिया जाता था। कबूतरों के जरिए चिट्ठी भेजने की इस प्रक्रिया को कबूतर पोस्ट कहते हैं। प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध में कबूतरों ने एक संदेश को दूसरी जगह तक पहुंचाने में बहुत ही अहम रोल निभाया था। यही नहीं, उनके द्वारा भेजे गए संदेशों के कारण ही दुश्मन सेना के बमों से सैनिकों की एक टुकड़ी को मरने से बचाया जा सका। नंबर 3, बोतल में संदेश। 16वीं शताब्दी में समुद्र में बोतलें गिराकर सूचना भेजने के लिए सेना में आम बात थी। अंग्रेजी सैनिकों ने दुश्मन के पदों के बारे में जानकारी भेजने के लिए बोतल संदेशों का उपयोग किया था। कुछ लोग कहते हैं कि queen Elizabeth प्रथम ने भी ओशनॉर्क ऑफ ओशन बोतल की एक आधिकारिक स्थिति बनाई थी, जिसमें कोई अन्य व्यक्ति बिना अनुमति के किसी भी बोतल को खोल नहीं सकता था और अगर कोई ऐसा करते पकड़ा जाए तो उसे मौत की सजा सुना दी जाती थी। नंबर 2, दौड़ के संदेश पहुंचाने वाले runner. प्राचीन काल में राजा अपने message को एक राज्य से दूसरे राज्य तक पहुंचाने के लिए धावकों यानी runner लोगों की भर्ती करते थे। ये runner दौड़कर एक स्थान से दूसरे स्थान तक जल्द से जल्द संदेश पहुंचाने के काम आते थे। इस तरह के runner का इस्तेमाल पहली बार बैटल ऑफ marathon में ग्रीस ने किया था।
ग्रीस ने इस युद्ध में पर्सिया को हरा दिया था। उनके जीत की इस खबर को पर्सिया तक पहुंचाने के लिए उन्होंने एक धावक का इस्तेमाल किया था। यह सब इसलिए किया गया था ताकि पर्सिया की दूसरी सैन्य टुकड़ी फिर से ग्रीस पर आक्रमण न कर सके। इस काम को पूरा किया था फिडिपिड्स नाम के एक धावक ने, जिसे पहला marathon runner भी कहा जाता है। नंबर 1, message stick, आकृतियों के जरिए संदेश भेजना। हजारों साल पहले ऑस्ट्रेलिया के आदिवासियों के बीच करीब 200 भाषाएं बोली जाती थी। ऐसे में एक कबीले से दूसरे कबीले तक अपना संदेश पहुंचाने में काफ़ी दिक्कत होती थी, इसलिए उन्होंने message stick का आविष्कार किया। लकड़ी के इस छोटी सी छड़ी में कुछ विशेष प्रकार की छवियां अंकित की जाती थी, जिनका मतलब सभी कबीले वाले समझते थे। इस तरह से वह अपने एक दूसरे से बिना बोले अपने विचार साझा कर सकते थे। विभिन्न प्रकार की आकृतियों और संकेतों से लैस इन message स्टिक्स के साथ संदेशवाहक एक दूसरे के कबीले के सरदारों का संदेशों का आदान प्रदान करते थे। आजकल हम सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म में जिन इमोजी का इस्तेमाल करते आए हैं, वह इसी का ही उन्नत स्वरूप माना जाता है। तो दोस्तों, आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। अगर ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक करें और अपने इस history channel को सब्सक्राइब करें और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आने वाली वीडियोस का अपडेट आपको मिलता रहे। धन्यवाद।